हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel student study 247 पर। दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं कि हम आपके लिए लेकर आए हैं राजस्थान जिला दर्शन। दोस्तों, राजस्थान जिला दर्शन में हम आपके लिए लेकर आए हैं आज एक नया जिला सीकर। आज हम आपको बताएंगे सीकर ज़िले के बारे में। तो दोस्तों, सीकर ज़िले के बारे में आप जानने के लिए हमारे साथ वीडियो में अंत तक बने रहिए और देखते रहिए। दोस्तों, आज आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे फ्रंट में आज यहाँ पे फ़ोटो भी चेंज है और नाम भी चेंज है। ये इसलिए है क्योंकि आज सीकर ज़िले के बारे में आप जो पढ़ने वाले हैं वो इन्होंने ही तैयार करके दिया है। तो आइए दोस्तों, अपन देखते हैं आगे सीकर ज़िले के बारे में। दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं कि आप भी हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं और आप भी अपना कंटेंट शेयर करना चाहते हैं तो कमेंट में दिए गए नंबर पर आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। हम आपके कंटेंट को भी यूट्यूब पर लेकर आएंगे। तो Sikar Jila Darshan. दोस्तों, सीकर ज़िले के बारे में जानने से पहले आपको मैप में सीकर ज़िले की लोकेशन पता होना चाहिए। तो दोस्तों, ये जो आपको डायग्राम में ब्लू कलर में दिखाया गया है ये है सीकर ज़िला। और दोस्तों, सीकर ज़िले के जस्ट नीचे की तरफ जो है ये कौन सा ज़िला है, ये है अपना जयपुर। और ये कौन सा है, ये है अलवर। और ये जयपुर के नीचे ये है दौसा। दोस्तों, अपन अलवर, जयपुर और दौसा जिला पढ़ चुके हैं। आज अपन पढ़ेंगे सीकर ज़िले के बारे में। तो आइए दोस्तों, शुरू करते हैं सीकर जिला। सीकर एक नज़र में सबसे पहले देखते हैं क्षेत्रफल। इसका क्षेत्रफल है सात हज़ार सात सौ बयालीस पॉइंट चार चार वर्ग किलोमीटर। इसकी जनसंख्या 2011 की जनगणना के अनुसार कितनी है, छब्बीस लाख सतहत्तर हज़ार सात सौ सैंतीस। और सीकर ज़िले का जनघनत्व कितना है, तीन सौ छियालीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। सीकर ज़िले का परिवहन कोड कितना है, आर जे तेईस। और यहाँ का शुभंकर है शाहीन, फाल्कन या छोटा बाज। सीकर ज़िले के वर्तमान पुलिस अधीक्षक यानी एसपी कौन है, कुंवर राष्ट्रदीप। तो दोस्तों, यहाँ से आपको शुभंकर याद करके चलना है, ये बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। दोस्तों, अगला देखते हैं कि सीकर ज़िले का जो नगरीय क्षेत्रफल कितना है। सीकर ज़िले का नगरीय क्षेत्रफल जो है वो है एक सौ चौरानवे वर्ग किलोमीटर। और ग्रामीण कितना है, सात हज़ार पाँच सौ अड़तीस वर्ग किलोमीटर। सीकर ज़िले की मानचित्र पर स्थिति है सत्ताईस डिग्री इक्कीस मिनट उत्तरी अक्षांश से अट्ठाईस डिग्री बारह मिनट उत्तरी अक्षांश तथा चौहत्तर डिग्री चौवालीस मिनट पूर्वी देशांतर से पिचहत्तर डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर है। ये सीकर जिले की मैप में स्थिति है। दोस्तों, ये क्वेश्चन भी आपसे एग्जाम में एक बार पूछा गया है, इसलिए हमने आपके लिए यहाँ पे ये क्वेश्चन भी डाला है। सीकर जिले में कुल वन क्षेत्र है वो है छः सौ उनतालीस दशमलव।
तीन ज़ीरो वर्ग किलोमीटर। सीकर को शेखावटी का हृदय भी कहा जाता है। दोस्तों ये क्वेश्चन आप याद करके चलेंगे कि शेखावटी का हृदय किसे कहा जाता है। दोस्तों आगे अपन ये भी देखेंगे कि शेखावटी का प्रवेश द्वार किसे कहा जाता है। तो आपसे ये क्वेश्चन पूछा गया एग्जाम में, शेखावटी का हृदय किसे कहा जाता है? सीकर जिले को। राजस्थान के सीकर जिले की आकृति कटोरेनुमा, प्यालेनुमा या अर्धचंद्राकार है। दोस्तों ये क्वेश्चन भी आपसे एग्जाम में पूछा गया है कि जो सीकर जिले की आकृति है वो किसके समान नहीं, वो या तो कटोरेनुमा है या प्यालेनुमा है एवं अर्धचंद्राकार है। इन तीनों में से आपको जो भी ऑप्शन मिले आप वो टिक करके आइएगा। अब दोस्तों आगे देखते हैं सीकर जिले की प्रशासनिक इकाइयाँ। सीकर जिले में तहसील कितनी है दोस्तों? नौ। पंचायत समिति भी कितनी है? नौ। सीकर जिला किस संभाग में आता है? वो आता है जयपुर संभाग में दोस्तों। अब सीकर जिले को शेखावटी का प्रवेश द्वार भी कहा जाता है। शेखावटी का हृदय किसे कहते हैं? वो भी सीकर जिले को कहते हैं और प्रवेश द्वार भी सीकर जिले को कहा जाता है। सीकर का प्रारंभिक नाम क्या था? बीरभान का बास, यानी सीकर जिले का प्रारंभिक नाम था बीरभान का बास। अब आगे अपन देखते हैं सीकर की स्थापना सोलह सौ सतासी में राव शिव सिंह ने की थी। सीकर जिले की स्थापना किसने की थी? राव शिव सिंह ने। और कब की? सोलह सौ सतासी में। दोस्तों आगे देखते हैं सीकर जिले के बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य है, अपन वो देख लेते हैं एक बार। यह राजस्थान का प्रथम हाईटेक जिला घोषित किया गया, यानी राजस्थान का प्रथम हाईटेक जिला कौन सा है? सीकर जिला है। कीरडोली गांव एशियाई पक्षी एमू पालन के लिए प्रसिद्ध है। दोस्तों ये क्वेश्चन आप यहाँ से टिक करके चलिएगा, ये अभी आपसे एग्जाम में पूछा गया है। कीरडोली गांव किसके लिए प्रसिद्ध है? एशियाई पक्षी एमू पालन के लिए प्रसिद्ध है। राजस्थान का प्रथम कृषि विज्ञान केंद्र भी सीकर जिले में स्थापित किया गया है। दोस्तों राजस्थान का प्रथम कृषि विज्ञान केंद्र कहाँ पे स्थापित किया गया है? सीकर जिले में। सीकर जिले का ग्वाला गांव एक पुरातात्विक स्थल है, यानी कि सीकर जिले में ग्वाला नाम का कोई गांव है, वो क्या है? पुरातात्विक स्थल है। सीकर नगर के मध्य में एक घंटाघर स्थित है जिसके चारों ओर गिद्दड़ नृत्य का आयोजन किया जाता है। तो अगला देखते हैं सीकर जिले की नदियाँ। सीकर जिले में कौन सी नदी मुख्यतः बहती है? वो है कांतली नदी। कांतली नदी का उद्गम सीकर जिले की रेवासा गांव के समीप स्थित खंडेला की पहाड़ियों से होता है। दोस्तों ये क्वेश्चन आप याद करके चलेगा, इसका उद्गम कहाँ से होता है? होता है खंडेला की पहाड़ियों से। ये आपसे एग्जाम में पूछा गया है दोस्तों। यह नदी सीकर एवं झुंझुनू जिलों में बहने के बाद चूरू झुंझुनू जिले की सीमा पर लुप्त हो जाती है, यानी कि यह सीकर और झुंझुनू जिले में बहने के बाद जैसे ही चूरू जिले में प्रवेश करते हैं वहाँ पे ये लुप्त हो जाती है। इसका अपवाह क्षेत्र क्या कहलाता है? तोरावाटी कहलाता है। ठीक है दोस्तों, इसका जो अपवाह क्षेत्र है वो क्या कहलाता है? तोरावाटी कहलाता है। अब अगला है रेवासा झील। सीकर में स्थित यह एक खारे पानी की झील है। दोस्तों एक मीठे पानी की झील है सीकर में, एक खारे पानी की झील है। तो खारे पानी की झील तो होगी रेवासा झील, मीठे पानी की झील के बारे में अपन आगे पढ़ेंगे। कर्नल जेम्स टोड ने अपनी पुस्तक में इस झील का उल्लेख किया है। दोस्तों कर्नल जेम्स टोड को अपन क्या कहते हैं? घोड़े वाले बाबा और राजस्थान के इतिहास का जनक कहा जाता है कर्नल जेम्स टोड को।
अब सीकर ज़िले में कौन कौन से महत्वपूर्ण खनिज निकलते हैं उसके बारे में अपन देख लेते हैं। तांबा निकलता है रघुनाथपुरा सीकर से, यूरेनियम निकलता है खंडेला, चूना पत्थर निकलता है पाटन एवं मांडवा से, फ्लोराइट निकलता है प्रॉपर सीकर से, रॉक फास्फेट निकलता है करपुरा से और कैल्साइट निकलता है रायपुरा सीकर से। दोस्तों ये सीकर ज़िले में महत्वपूर्ण खनिज निकलते हैं, छह महत्वपूर्ण खनिज है सीकर ज़िले में, ये सीकर ज़िले में निकलते हैं। दोस्तों अगला देखते हैं सीकर ज़िले के कुछ दर्शनीय स्थल। सीकर ज़िले में कौन कौन से दर्शनीय स्थल हैं? पहला है लक्ष्मणगढ़ का किला। लक्ष्मणगढ़ नगर में यह किला गौरवशाली स्थापत्य कला का एक नमूना है। इसके शिखर पर चढ़कर नीचे बसे लक्ष्मणगढ़ गांव का विहंगम दृश्य देखा जा सकता है। लक्ष्मणगढ़ किले का निर्माण 1805 में शुरू हुआ था। 1807 में किले को पूरी तरह से बनाया गया था। यह किला श्री रामनिवास जी झुंझुनवाला के परिवार को राव राजा कल्याण सिंह द्वारा वर्ष 1960 में बेच दिया गया था। तब से यह किला एक निजी संपत्ति बन गया। दोस्तों ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि लक्ष्मणगढ़ का किला है एक सरकारी संपत्ति है, एक निजी संपत्ति है, सार्वजनिक है और उपयुक्त में से कोई नहीं, तो आप याद करके चलना यह एक निजी संपत्ति बन गया कब से? 1960 से। यह किला बेड़ की पहाड़ी पर स्थित है जिसका निर्माण राव लक्ष्मण सिंह ने करवाया था। ये लक्ष्मणगढ़ का किला किस पहाड़ी पर स्थित है? बेड़ की पहाड़ी पर स्थित है। दोस्तों ये आप देख सकते हैं कि लक्ष्मणगढ़ का किला है जिसमें को पहाड़ को काट करके इस किले का निर्माण किया गया है। तो दोस्तों आप ये देख सकते हैं कितना सुंदर दृश्य है यहाँ का। दोस्तों अगला है फतेहपुर का किला। फतेहपुर किले की स्थापना गोगा जी के वंशज फतेह सिंह कायमखानी द्वारा 1516 में की गई थी। यानी कि फतेहपुर का किले का निर्माण किसने करवाया? गोगा जी के वंशज फतेह सिंह कायमखानी ने 1516 ईस्वी में करवाया था। राज्य का एकमात्र दुर्ग जो अफगानी तथा पठानी शैली में निर्मित है। दोस्तों ये क्वेश्चन भी आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। राज्य का एकमात्र दुर्ग कौन सा है जो अफगानी और पठानी शैली में निर्मित है? तो वो जाएगा अपना फतेहपुर का किला। यह शहर एक समय सीकर की राजधानी के रूप में भी जाना गया था। यानी कि एक समय सीकर की राजधानी क्या थी? फतेहपुर। आज फतेहपुर शेखावटी को लोकप्रिय सांस्कृतिक राजधानी के रूप में जाना जाता है। दोस्तों ये आप देख सकते हैं फतेहपुर में का जो है वो। दोस्तों अगला आता है जीन माता मंदिर जो कि सबसे इम्पोर्टेंट है। दोस्तों एग्जाम में काफ़ी बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं जीन माता के पर, तो आज अपन जीन माता के बारे में भी देखते हैं, सविस्तार देखेंगे जीन माता के बारे में। जीन माता मंदिर रेवासा गांव से 10 किलोमीटर पहाड़ी के पास स्थित है। यह घने जंगलों से घिरा हुआ है, यानी कि रेवासा गांव के समीप स्थित है जीन माता मंदिर, रेवासा गांव सीकर। जीन माता मंदिर जीन माता को आठ हथियारों के साथ महिषासुर मर्दान मर्दिनी दुर्गा के रूप में भी जाना जाता है। इनका पूर्ण और वास्तविक नाम जयंती माता भी था। इनका पूर्ण और वास्तविक नाम क्या था? जयंती माता था वास्तविक नाम। ठीक है, इस मंदिर की पहाड़ी की चोटी पर भाई हर्ष भैरवनाथ का भी मंदिर बना हुआ है। यानी कि जैन माता के भाई का क्या नाम था? हर्षनाथ, उन्हीं का मंदिर भी बना हुआ है। नवरात्रि के अवसर पर यहाँ पर विशेष पूजा की व्यवस्था की जाती है। यानी कि जीन माता के मंदिर में नवरात्रा के अवसर में विशेष पूजा व्यवस्था की जाती है। तो अगला देखते हैं, जीण माता को मधुमक्खियों की देवी भी कहा जाता है। जीण माता को शेखावटी की लोक देवी भी कहा जाता है। दोस्तों ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा गया है, शेखावटी की लोक देवी किसे कहा गया है? तो वो हो जाएगा जीण माता को। दोस्तों जीण माता को शेखावटी की लोक देवी कहा गया है। इस मंदिर का निर्माण पृथ्वीराज प्रथम के काल में हट्टड़ ने करवाया था। इनके इस मंदिर का निर्माण किसने करवाया? हट्टड़ ने। और कब करवाया? पृथ्वीराज प्रथम के काल में। यहाँ पर दोनों नवरात्रि में मेला भी आयोजित होता है और यह चौहान और मीणाओं की कुल देवी है। दोस्तों ये आप याद करके चलेंगे, लोक देवी तो किन की है? लोक देवी तो हो गई शेखावटी की, और ये कुल देवी किसकी है? कुल देवी होगी चौहान वंश और मीणाओं की। आगे कुछ देखते हैं इनके बारे में। इनके मंदिर में अढ़ाई प्याला का भोग लगता है। इनके जीण माता के मंदिर में अढ़ाई प्याला का भोग लगता है। राजस्थानी लोकगीतों में सबसे बड़ा एवं सबसे लंबा गीत किनका है? जीण माता का है। यहाँ पर जीण माता की अष्टभुजा प्रतिमा स्थित है। नकारे की प्रतीकात्मक रस्म का आयोजन भी यहाँ पे किया जाता है। जीण माता और हर्षनाथ दोनों भाई बहन थे। दोस्तों ये आप देख सकते हैं जीण माता मंदिर जो कि सीकर जिले में स्थित है और कहाँ पे स्थित है? रेवासा गांव। रेवासा गांव सीकर में स्थित है। दोस्तों ये आपसे पूछा गया जीण माता मंदिर कहाँ पे स्थित है, आप याद करके चलेंगे। अगला है हर्षनाथ का मंदिर। यह मंदिर सीकर जिले में हर्ष की पहाड़ियों पर स्थित है। इस मंदिर का निर्माण नौ सौ छप्पन ईस्वी में राजा हट्टड़ के द्वारा एक शैव आचार्य के रूप में करवाया गया था। सन अठारह में इस मंदिर को प्रकाश में लाने का श्रेय मार्जेंट ई डीन को जाता है। यानी कि इस मंदिर को प्रकाश में लाने का श्रेय किसको जाता है? मार्जेंट ई डीन को। और कब लेके आए थे प्रकाश में इसको, यानी कि इसको उजागर कब किया गया इस मंदिर को एक तरीके से अपन बोले तो, तो वो अठारह सौ चौंतीस ईस्वी में। इस मंदिर में हर्षनाथ प्रशस्ति भी स्थित है। इस मंदिर में लिंगोद्भव प्रतिमा स्थित है। यह मंदिर किस शैली में निर्मित है? यह मामारू शैली में निर्मित है। दोस्तों आगे देखते हैं, ये है पहाड़ी पर बना हुआ हर्षनाथ जी का मंदिर।
आगे देखते हैं दोस्तों खाटू श्याम जी का मंदिर, जो कि काफ़ी प्रसिद्ध मंदिर है सीकर जिले का। यह मंदिर खाटू गांव सीकर में स्थित है। यह भगवान श्री कृष्ण का मंदिर है तथा उनकी प्रतिमा श्याम वर्णित है। यहाँ पर श्री कृष्ण की मुखाकृति डाडी मोछ युक्त समन्वित प्रतिमा है। यहाँ पर भगवान श्याम जी के शीश की पूजा होती है। खाटू जी को शीश का दानी एवं हारे का सहारा भी कहा जाता है। यह भीम के पुत्र घटोत्कच के पुत्र बर्बरीक थे, यानी कि जो खाटू श्याम जी जो मंदिर है वो किनका है? वो बर्बरीक का है। यहाँ पर फाल्गुन शुक्ल एकादशी एवं द्वादशी को यहाँ लक्खी मेला लगता है, यानी कि दोस्तों होली से जस्ट पहले इनके यहाँ पे मेले का आयोजन होता है। दोस्तों ये आप देख सकते हैं खाटू श्याम जी का मंदिर, जो कि सीकर जिले के खाटू गांव में स्थित है। ये बहुत ही प्रसिद्ध मंदिर है दोस्तों, बहुत मान्यता है वहाँ पे इस मंदिर की। अगला है दोस्तों सप्त गोमाता मंदिर। यह मंदिर रैवासा गांव में स्थित है। यह मंदिर राजस्थान का प्रथम एवं देश का चौथा सप्त गोमाता मंदिर है। इस मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा फरवरी 2006 में की गई थी। दोस्तों ये आप देख सकते हैं सप्त गोमाता मंदिर, ठीक है। अगला है दोस्तों डूंगर जी एवं जवाहर जी। ये कछवाहा वंश पाटोदा गांव सीकर के निवासी थे, यानी कि कहाँ के निवासी थे? पाटोदा गांव सीकर के निवासी थे। ये दोनों अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के देवता माने जाते हैं। इनका प्रमुख कार्य क्या होता था? लुटे हुए धन को गरीबों में बांटना था, यानी कि जो अमीर लोग होते थे उनसे धन को लूटते थे और गरीबों में उस धन का वितरण करते थे। ये इनका प्रमुख काम था, इसलिए इन्हें गरीबों के लोक देवता भी कहते हैं। दोस्तों आप याद करके चलेंगे गरीबों का लोक देवता किसे कहा जाता है? डूंगर जी एवं जवाहर जी को। इन्होंने आहवा की सैनिक छावनी को लूटा था, यानी कि अभी मैंने बताया ना कि धन को लूटते थे और गरीबों में बांटते थे, तो इन्होंने आहवा की सैनिक छावनी को भी लूटा था। दोस्तों ये हैं जवाहर जी और डूंगर जी। अगला है दोस्तों संत बुद्धगिरी जी की मेडी। फतेहपुर के निकट संत बुद्धगिरी जी ने 12 वर्षों तक हिंगलाज माता की तपस्या की थी। यहाँ पर संत बुद्धगिरी जी की समाधि भी स्थित है। ये दोस्तों आप देख सकते हैं संत बुद्धगिरी जी की मेडी। तो अगला है रामगढ़। रामगढ़ दोस्तों सीकर जिले का एक अपन कस्बा कहीं, शहर कहीं, अपन कस्बा ले लेते हैं। रामगढ़ एक सीकर जिले का एक कस्बा है। इसके बारे में अपन देखते हैं। रामगढ़ को सेठों का नगर भी कहते हैं, कि रामगढ़ को सेठों का नगर कहा जाता है। और रामगढ़ की दोस्तों अगर अपन स्थापना देखें तो वो किसने की थी? वो चूरू के सेठों द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। यानी कि रामगढ़ की स्थापना किसने की? चूरू के सेठों ने, इसीलिए इसे क्या कहते हैं? सेठों का रामगढ़।
भारत के सबसे वैभवशाली नगरों में से एक यह नगर 1790 ईस्वी में पोदार परिवार द्वारा स्थापित किया गया था, जो कि आज किसके नाम से जाना जाता है? रामगढ़ के नाम से जाना जाता है। यहाँ के पुराने मंदिर छत्रिया एवं हवेलियों में बने चित्रों के लिए सुविख्यात है। ये किसके लिए प्रसिद्ध है? यहाँ के पुराने मंदिर और उनकी छतरियाँ एवं तथा हवेलियों में बने भित्ति चित्रों के लिए यह रामगढ़ प्रसिद्ध है। रामगढ़ के पास ही बने रामगोपाल की छतरी एवं पोदार की हवेली विशेष रूप से दर्शनीय स्थल है। दोस्तों, पोदारों की हवेली काफ़ी प्रसिद्ध हवेली है सीकर जिले की। जब भी आप सीकर जिले में जाइए तो आप जरूर देख के आएगा। दोस्तों, ये देख सकते हैं आप रामगढ़, देखिए आप कितनी सुंदर नक्काशीदारी की गई है पत्थरों पर। देखिए ये क्या है, ये एक सीकर जिले का कस्बा है रामगढ़। दोस्तों अगला देखते हैं सीकर जिले में स्थित प्रमुख हवेलियाँ, यानी कि सीकर जिले में कौन कौन सी हवेलियाँ स्थित है। पहली है पंसारी की हवेली। पंसारी की हवेली कहाँ पे स्थित है? श्रीमाधोपुर सीकर में। दूसरी है केडिया एवं राठी की हवेली। केडिया एवं राठी की हवेली कहाँ पे स्थित है? लक्ष्मणगढ़ सीकर में। तीसरी है सहजाराम पोदार की हवेली। कौन सी? सहजाराम पोदार की हवेली फतेहपुर सीकर में स्थित है। अगली है बिनानियों की हवेली, जो कहाँ पे स्थित है? सीकर में। और सबसे पुरानी कि 200 वर्ष पुरानी हवेली स्थित है कहाँ पे? बिनानियों की हवेली सीकर में। कितने वर्ष पुरानी है दोस्तों ये? 200 वर्ष पुरानी है। बैजनाथ रुइया की हवेली, ये कहाँ पे स्थित है? रामगढ़ सीकर में। खेमका एवं गोयनका सेठों की हवेलियाँ, ये भी कहाँ पे स्थित है? रामगढ़ में। और पोदारों की हवेली कहाँ पे स्थित है? वो भी रामगढ़ में स्थित है, रामगढ़ सीकर में स्थित है। दोस्तों अब अपन सीकर जिले के कुछ और महत्वपूर्ण स्थल देख लेते हैं। उनमें एक है शहीद स्मारक स्थल, यानी कि सीकर जिले में भी एक शहीद स्मारक स्थल बना हुआ है और एक अपने जयपुर जिले में भी स्थित है। दोस्तों अगला है बाबा बालीनाथ। बाबा बालीनाथ जी का मंदिर सीकर जिले में स्थित है, जो आप देख सकते हैं। दोस्तों आगे देखते हैं कि और कुछ महत्वपूर्ण तथ्य का क्या है। दोस्तों सीकर जिले में कुछ सभ्यताओं की भी खोज हुई है, तो अपन देखते हैं यहाँ पे कौन सी सभ्यता की खोज हुई है। गणेश्वर सभ्यता। नीम का थाना तहसील में कांतली नदी के किनारे गणेश्वर सभ्यता का विकास हुआ। दोस्तों ये आपसे एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, गणेश्वर सभ्यता का विकास किस नदी के किनारे हुआ? तो कांतली नदी के किनारे हुआ। और कहाँ पे हुआ? नीम का थाना में। दोस्तों अगला है गणेश्वर सभ्यता की तिथि 2800 ईसा वर्ष पूर्व निर्धारित की गई है। यानी कि जैसे अपन बोलते हैं ना कि इसकी खोज कब हुई, तो वो समथिंग समथिंग 2800 वर्ष पूर्व में निर्धारित की गई कि तब इसका विकास हुआ होगा। और गणेश्वर सभ्यता की खोज उन्नीस सौ बहत्तर से उन्नीस सौ छिहत्तर के बीच रामचंद्र अग्रवाल एवं बी एन मिश्र ने की थी। दोस्तों आप ये याद करके चलेंगे कि इसकी खोज किसने की थी। खोज की थी रामचंद्र अग्रवाल एवं बी एन मिश्र ने। और ये भी याद करके चलेंगे कि इसका जो विकास है वो किस नदी के किनारे हुआ, वो कांतली नदी के किनारे हुआ था।
अब देखते हैं कच्छी घोड़ी नृत्य। दोस्तों कच्छी घोड़ी नृत्य के बारे में अपन कुछ देख लेते हैं। शेखावटी क्षेत्र का यह प्रसिद्ध नृत्य पैटर्न बनाने की कला के लिए लोकप्रिय है। यानी कि कच्छी घोड़ी नृत्य कहाँ का प्रसिद्ध है? सीकर जिले का। अगला है ओपन एयर आर्ट गैलरी। यहाँ की हवेलियों में फ्रेस्को पेंटिंग्स की भरमार है। अगला है फ्रेस्को बुनो। यह भित्ति चित्रशैली इटली से भारत लाई गई है। यानी कि दीवारों पर जो चित्रशैली बनाई गई है उसको अपन क्या नाम दिया गया है? फ्रेस्को बुनो। और ये कहाँ से भारत में आई है? इटली से। दोस्तों ये एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, आप इसको याद करके चलेंगे। अगला है भेड़ प्रजनन एवं अनुसंधान केंद्र। भेड़ केंद्रीय भेड़ प्रजनन एवं अनुसंधान केंद्र कहाँ पे स्थित है? फतेहपुर सीकर में स्थित है दोस्तों। अगला है राज्य का दूसरा सबसे बड़ा पवन ऊर्जा स्टेशन हर्ष पर्वत पर बनाया गया है। यानी कि दूसरा सबसे बड़ा पवन ऊर्जा स्टेशन कहाँ पे है? सीकर जिले में स्थित है। फतेहपुर में इजराइल की सहायता से होहोबा या जिसे अपन जोजोबा भी कहते हैं अनुसंधान केंद्र की स्थापना की गई है। होहोबा को पीला सोना भी कहते हैं। दोस्तों ये एग्जाम में आपसे पूछा गया क्वेश्चन है क्योंकि ये अभी करंट में आई गई है, लाई गई है होहोबा पद्धति इजराइल से। तो दोस्तों ये आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है पीला सोना किसे कहते हैं, तो अपन होहोबा को कहते हैं। सीकर में 2012-13 में शेखावटी विश्वविद्यालय की स्थापना की गई है। सीकर राजस्थान का प्रथम हाईटेक जिला है। दोस्तों अगला देखते हैं सीकर जिले के शहरों की जो कुछ खासियतें हैं उनके बारे में अपन थोड़ा सा देख लेते हैं। सीकर जिले के शहरों की का क्या क्या खासियत है तो अपन उनके बारे में चर्चा करते हैं। सीकर शहर राजस्थान की तीसरी सबसे बड़ी शिक्षा नगरी है। दोस्तों अगर आपसे प्रथम पूछे जाए तो प्रथम कौन सी हो जाएगी? प्रथम हो जाएगी कोटा। कोटा राजस्थान की प्रथम सबसे बड़ी शिक्षा नगरी है। सीकर शहर भारत का दसवां बड़ा शहर है। राज्य की सबसे बड़ी कृषि उपज मंडी सीकर में स्थित है। राज्य की सबसे बड़ी प्याज मंडी भी कहाँ पे स्थित है दोस्तों? सीकर में स्थित है। नीम का थाना शहर खनिज एवं ऊर्जा भंडार के रूप में जाना जाता है। इनके नीम का थाना शहर को अपन किस नाम से जानते हैं? खनिज एवं ऊर्जा भंडार के रूप में जानते हैं। एशिया का सबसे बड़ा जो व्यवसाय यानी कि जो का जो व्यवसाय है वो कहाँ पे स्थित है? वो श्रीमाधोपुर शहर में स्थित है। राज्य का सबसे बड़ा मार्बल व्यवसाय वो भी कहाँ पे स्थित है दोस्तों? वो भी श्रीमाधोपुर शहर में स्थित है। कि सबसे बड़ा जो व्यवसाय और सबसे बड़ा मार्बल व्यवसाय किस जिले में स्थित है? दोनों सीकर जिले में स्थित है। और सीकर जिले के भी किस शहर में स्थित है? तो श्रीमाधोपुर शहर में स्थित है। दोस्तों अगला है श्रीमाधोपुर शहर की बसावट जयपुर के जयपुर शहर की बसावट के समान है। दोस्तों अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि श्रीमाधोपुर शहर की बसावट किसके समान है तो वो हो जाएगी जयपुर शहर के समान। ठीक है दोस्तों, अगला है सीकर जिले में सबसे अधिक राष्ट्रीय राजमार्ग शेखावटी शहर में स्थित है या शेखावटी शहर से गुजरते हैं। यानी कि सीकर जिले में सबसे ज़्यादा राष्ट्रीय राजमार्ग किस शहर से गुजरते हैं? फतेहपुर से। कितने गुजरते हैं दोस्तों? दो। मोदी विश्वविद्यालय लक्ष्मणगढ़ कस्बे में स्थित है। मोदी विश्वविद्यालय दोस्तों काफ़ी चर्चित रहता है ये, तो इस ये कहाँ पे स्थित है? लक्ष्मणगढ़ कस्बे में स्थित है। खंडेला कस्बा गोटा व्यापार के लिए प्रसिद्ध है। दोस्तों आपसे एग्जाम में पूछा गया गोटा व्यापार के लिए कौन सी जगह प्रसिद्ध है, तो खंडेला कस्बा। और अगर आपसे जिला पूछा जाए तो सीकर हो जाएगा, अगर आपसे क्षेत्र पूछा जाए तो शेखावटी हो जाएगा, अगर कस्बा पूछे तो खंडेला हो जाएगा। तो खंडेला की पहाड़ियों से कौन सी नदी निकलती है? कांतली नदी निकलती है। और कांतली नदी के किनारे किसका विकास हुआ है? गणेश्वर सभ्यता का विकास हुआ है। और इसकी खोज किसने की थी? बी एस बी एन मिश्र और रामलाल जी ने, ठीक है। अगला है रघुनाथगढ़। उत्तरी अरावली प्रदेश का प्रमुख उच्च शिखर सीकर जिले में स्थित है, जिसकी ऊंचाई कितनी है? एक हजार पचपन मीटर। इनकी रघुनाथगढ़ क्या है? उत्तरी अरावली प्रदेश का प्रमुख उच्च शिखर है, इनकी एक सबसे ऊंचा शिखर है उत्तरी अरावली का, जिसकी ऊंचाई कितनी है? एक हजार पचपन मीटर। दोस्तों अगला है मालखेत की पहाड़ियाँ कहाँ पे स्थित है? वो भी सीकर जिले में स्थित है। हर्ष पर्वत या फिर हर्ष की पहाड़ियाँ जिसको अपन बोले वो भी सीकर जिले में स्थित है। रेवासा, दोस्तों रेवासा है खारे पानी की झील, जिसका उल्लेख कर्नल जेम्स टोड ने अपनी किताब में भी किया है। उनकी किताब का नाम क्या था वो आप हमें कमेंट बॉक्स में करके ज़रूर बताइएगा। कर्नल जेम्स टोड ने जो किताब लिखी थी उसका क्या नाम था। दोस्तों रेवासा झील के बाद आती है कैछोर झील। कैछोर झील भी खारे पानी की झील है। और दोस्तों सीकर जिले की जो मीठे पानी की झील है वो कौन सी है? पीथमपुरी, ठीक है। शेखावटी सर्किट में सीकर और झुंझुनू जिले को शामिल किया गया है और शेखावटी महोत्सव में सीकर, झुंझुनू और चूरू जिला शामिल है, ठीक है दोस्तों। अगर आपसे शेखावटी क्षेत्र में पूछा जाए तो सीकर, झुंझुनू और चूरू है। शेखावटी सर्किट में पूछा जाए तो सीकर और झुंझुनू है। और शेखावटी महोत्सव में पूछा जाए तो पुनः सीकर, झुंझुनू और चूरू जिला शामिल है। त्रिवेणी तीर्थ स्थल अजीतगढ़ गांव के निकट स्थित है। कहाँ पे? सीकर में। यहाँ पर गंगा माता का मंदिर स्थित है। त्रिवेणी तीर्थ स्थल में किसका मंदिर स्थित है? गंगा माता का। अगला है शाकंभरी माता मंदिर। यह सकराई गांव सीकर में स्थित है। इन्हें सकराई माता भी कहा जाता है। फतेहपुर को धनपतियों का शहर भी कहा जाता है। दोस्तों पीछे अपन ने एक शहर और देखा था रामगढ़। रामगढ़ को क्या कहते हैं? सेठों का नगर कहते हैं। फतेहपुर को क्या कहते हैं? धनपतियों का शहर कहा जाता है। और फतेहपुर से ही सबसे ज़्यादा राष्ट्रीय राजमार्ग, सीकर जिले में सबसे ज़्यादा राष्ट्रीय राजमार्ग कहाँ से गुजरते हैं? फतेहपुर से ही गुजरते हैं।
तो दोस्तों ये था सीकर जिला। सीकर ज़िले में आपने आपके सामने हर तरह की जानकारी साझा की। अगर दोस्तों कोई पॉइंट छूट भी गया तो आप हमें कमेंट बॉक्स में करके ज़रूर बताइएगा कि सर ये पॉइंट छूट गया, तो हम आपके लिए अगली वीडियो में उसको अच्छे से क्लियर करेंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में है आज के लिए क्वेश्चन ऑफ द डे. तो राजस्थान का प्रथम कृषि विज्ञान केंद्र कहाँ पे स्थापित किया गया था? आपको कमेंट बॉक्स में इसका जवाब ज़रूर देना है। फतेहपुर सीकर, विराल सीकर, नगर भरतपुर और अविका नगर टोंक, ये कहाँ पे स्थित किया गया था प्रथम कृषि विज्ञान केंद्र? अगला क्वेश्चन है, सीकर जिले के किस स्थान से पाइराइट्स खनिज मिलता है? आप इसका भी कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर रिप्लाई देंगे दोस्तों। कहाँ पे मिलता है? फतेहपुर सीकर में मिलता है, वैराल सीकर में मिलता है या सलादीपुरा सीकर में मिलता है? ठीक है दोस्तों, thank you for watching. Please like, share and subscribe our YouTube channel student study two four seven and follow our Instagram page student study two four seven. दोस्तों आज की वीडियो में हमने आपको बताया सीकर ज़िले के बारे में हर तरह की जानकारी। दोस्तों इसके बारे में आपको एक बार पुनः बता देता हूँ, ये पे आज इनकी फ़ोटो और इनका नाम इसलिए आया है क्योंकि सीकर ज़िले के बारे में आज आपने जो पढ़ा है उसके लिए कंटेंट इन्होंने तैयार करके दिया था। दोस्तों वीडियो रिकॉर्ड हमने इसलिए किया है क्योंकि अभी जैसा कि आप सब देख सकते हैं कि लॉकडाउन की वजह से आप और हम सब अपने अपने नगरों में अपने अपने घरों में हैं। तो दोस्तों इस वजह से पॉसिबल नहीं था कि ये वीडियो रिकॉर्ड कर पाएँ, तो इसलिए दोस्तों इन्होंने पीपीटी बना के दी और इनकी वीडियो हमने रिकॉर्ड करके आपके समक्ष पेश की है। अगर आप भी चाहते हैं ऐसे ही कुछ करना, अगर आप में है जज्बा कुछ कर दिखाने का, तो दोस्तों आप हमसे ज़रूर कांटेक्ट कीजिए और आप भी हमें पीपीटी बना के शेयर कीजिए, हम आपकी भी वीडियोस बनाएंगे और यूट्यूब पर अपलोड करेंगे। दोस्तों आज की वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका तहे दिल से धन्यवाद।